हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास नाइन्थ का first chapter the fun they had की summary पढ़ेंगे। इसमें जो बताया गया है वो उस समय की बात है इक्कीस सौ सत्तावन की, यानी कि भविष्य की बात कही गई है, जब शायद पूरी की पूरी लर्निंग ही कंप्यूटर बेस्ड होगी, ई लर्निंग होगी, जैसी आजकल कोरोना काल में कुछ कुछ चल रही है। आइए इसकी summary पढ़ते हैं। ये दो बच्चों की कहानी है, मार्गी और टॉमी, जो कि एक किताब ढूंढ के लेके आते हैं जो उनके दादाजी से रिलेटेड है, और वे खुश होते हैं कि वाह कैसे स्कूल होंगे, किताब होंगी। वो पन्ने पलटते हैं तो उसके स्क्रीन नहीं बदलती, तो दोनों बड़े हैरान हो जाते हैं कि अरे इसमें तो स्क्रीन भी चेंज नहीं हो रही। तो सोचते हैं कितना मज़ा आता होगा जब सब बच्चे एक साथ बैठते होंगे, एक जगह बैठते होंगे, पढ़ते होंगे, चीज़ें शेयर करते होंगे, बातें शेयर होती होंगी। इसलिए इस चैप्टर का नाम रखा गया है the fun they had. आइए बच्चों इसकी summary पढ़ते हैं। Let's start. The story begins with two children named Margie and Tommy. दो बच्चों से कहानी स्टार्ट होती है। कौन है बच्चे? दो बच्चे, मार्गी और Tommy. It takes place in the world of the future where computers dominate everything. इसमें भविष्य के उस समय के बारे में बताया गया है शायद जब हर काम कंप्यूटर से ही होगा। मोर एवर, इससे भी बढ़कर, it also shows how the concept of schools and classrooms has transformed completely, कि कैसे स्कूल और जो क्लासरूम का जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है वो ही बदल कर रह जाएगा। उसकी जगह ई शिक्षा यानी ई लर्निंग, कंप्यूटर के द्वारा विजुअल इंडिविजुअल क्लासेज घर में शायद स्टार्ट हो जाएं, या इसी तरह की और जो आजकल हम कोरोना काल में देख रहे हैं दूसरी पढ़ाई की तकनीक आ जाएंगी, और जो पारंपरिक शिक्षक हैं वो शायद नहीं होंगे तब, और ना ही इस तरह के स्कूल होंगे। It is the year 2157 and Margie is writing in her diary about how Tommy found a book. Margie ने अपनी डायरी में लिखा कि कैसे टॉमी को एक बुक मिली। This book was of Tommy's grandfather when he was a little kid. और ये पुस्तक किसकी थी? उनके दादाजी की, जब वह उनकी तरह एक छोटे बच्चे थे। Margie learns about how they used to print all the stories on paper back then. वो उसने सीखा कि कैसे हर स्टोरी उन दिनों पेपर पर लिखी जाती थी और बुक के रूप में प्रिंट होकर आती थी। ये उन बच्चों के लिए बड़ी ही अनोखी और नई चीज़ थी, क्योंकि उन्होंने अभी तक जैसी बुक्स देखी थी वो सब क्या थी, ई बुक्स थी और कंप्यूटर पर चलने वाले पेजेस थे जिन्हें वो हाथ लगाते थे और स्लाइड से आगे चले जाते थे। लेकिन ये बुक्स कैसी थी, इन पे पेज पलटने पर भी उनके जो चित्र थे या जो भी उन पे प्रिंट था वो बदल नहीं रहा था। Further, they read the book themselves and find the feeling of turning pages over rather funny. It was funny because they were not in the habit of reading still words. बच्चों, सबसे ज़्यादा उन्हें मज़ेदार चीज़ क्या लगी? क्योंकि उन्हें इस तरह छपे हुए अक्षर पढ़ने की आदत ही नहीं थी। Only once in motion then two on a screen, we learn that in the future that are no books, only Telebooks. They store them in TV sets and computers. उन्हें केवल ई लर्निंग की आदत थी जो कि उनके टीवी सेट या कंप्यूटर में स्टोर होते थे। उन्हें इस तरह की बुक्स को पढ़ने की आदत नहीं थी, इसलिए ये सब उन्हें बड़ा सरप्राइजिंग लगा, बड़ा आश्चर्य हुआ नहीं देखकर। आ, उससे भी ज़्यादा आश्चर्य उन्हें अब होता है। Let's read. After that it takes an interesting turn when they discuss school. इससे भी ज़्यादा उसने इंटरेस्ट कब आया? जब उन्होंने स्कूल के बारे में डिस्कशन किया। Margie learns that schools were very different back then. उन्होंने देखा कि स्कूल पहले टोटली डिफरेंट होते थे, क्योंकि बच्चों अभी तो वो अपने घर में अपने रूम में बैठ के स्टडी करते हैं ना कंप्यूटर से, इसलिए।
It is surprising because she has only robots which teach her. और उससे भी हैरानी की बात इसलिए थी क्योंकि उनके पास सिर्फ रोबोट था, कंप्यूटर स्क्रीन थी जिससे वो पढ़ते थे, इसलिए वो बहुत हैरान थे कि वास्तविक टीचर भी होते थे जो बच्चों को पढ़ाते थे।
Moreover, she doesn't like school because of a lot of reasons. The school she studies does not have any classmate. In fact, it does not even have recess or playground. उसे अपना स्कूल बिल्कुल पसंद नहीं था जिस तरह वो पढ़ाई करती थी ना ई बुक से, ई लर्निंग से, क्योंकि उसमें ना तो दोस्त थे, ना ही स्कूल था, ना ही प्लेग्राउंड थे और ना ही उसके पास अपने क्लास के साथी थे जिनके साथ वो खेल सके। इसलिए उसे बड़ा अच्छा लगा कि कितना मज़ा करते होंगे, कितना फन करते होंगे पुराने ज़माने के लोग।
बच्चों मार्गी और टॉमी कहाँ कर पढ़ते थे? वर्चुअल क्लासेज में। Let's read. Margie and Tommy study in a virtual classroom. They have robots as teachers. Most importantly, her school in next to her bedroom only. It is a room full of electronics, robots and gadgets. The computer software teaches her everything. उनका जो रूम था कैसा था? वर्चुअल क्लासरूम था, जिसमें टीचर कौन था? रोबोट था।
उनके बेडरूम के जो अगला रूम था वो उनका क्लासरूम था। इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, रोबोट्स और गैजेट्स भरे हुए थे। जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर था वो उनका टीचर था और वो रोज़ उसी से अपना पाठ पढ़ते थे। When Margie attends her school after learning about the earlier ones, she starts wondering. When she starts studying, she cannot help but think about the earlier days. जब उसने इसके बारे में आगे पढ़ा तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ कि जब उसने पढ़ना शुरू किया था तो उसकी ऐसी हेल्प करने के बारे लिए वहाँ कोई नहीं था। But think about the earlier days, लेकिन वह पिछले दिनों के बारे में सोचने लगी थी कितने मज़ेदार दिन होते होंगे जब बच्चा पढ़ता होगा और उसकी हेल्प करने के लिए उसके दोस्त और उसके शिक्षक रहते होंगे। Margie wonders about the fun her grandparents would indulge in. She imagine kids from different neighbourhoods coming together merrily to attend the school. उसे बड़ी खुशी हुई, बड़ा आनंद आया ये सोचकर ही कि उसके दादाजी कितना मज़ा करते होंगे, उनके आस पड़ोस के सब बच्चे इकट्ठे होकर उसी एक बिल्डिंग में आके पढ़ते होंगे, कितनी खुशी होती होगी, वो सब लोग कितना इंजॉय करते होंगे, कितना फन करते होंगे। यह सोचकर ही वो बिल्कुल रोमांचित हो गई।
Moreover, the fact that they were taught the same thing amused her. It was because everyone would help each other out with the homework. और सबसे बड़ी बात थी कि सबको एक जैसी चीज़ पढ़ाई जाती थी और सब बच्चे एक दूसरे की हेल्प कर सकते थे। Thus in the end she is left wondering about the fun they had. अंत में वह ये सोचती ही रह गई कि कितना मज़ा करते होंगे, कितना मज़ा आता होगा। एक अध्यापक होगा, सबको एक जैसा पढ़ाता होगा, सब एक दूसरे की हेल्प कर पाते होंगे होमवर्क में, कितने मज़ेदार रहे होंगे वो दिन। आओ बच्चों अब इसका कंक्लूजन पढ़ते हैं। Conclusion of the fun they had. To sum up the fun they had summary, this chapter throws light on emerging technology and how it is overtaking the world. इसने बताया कि टेक्नोलॉजी कैसे पूरे वर्ल्ड को अपने अंदर समेट रही है। Thus in the near future it would not be surprising if teachers were replaced by robots. और भविष्य में कोई सरप्राइज की बात नहीं होगी अगर टीचर की जगह रोबोट आप लोगों को पढ़ाने लगे और स्कूल की जगह ऐसा ही कोई वर्चुअल क्लासरूम हो और ई बुक्स हो। Hope you like it. If you like it, please share, comment and subscribe us. Thanks for watching it. In next video we read the question answer of this chapter the fun they had. अगले वीडियो में हम the fun they had के प्रश्न उत्तर करेंगे। तब तक बाय बाय बच्चों, take care and don't forget to subscribe.